Hello dear student, आज आपन स्टार्ट करतो है Organic Chemistry 1st chapter, Halogen Derivatives तो या chapter बाती जे CET लेवल चे MCQ जशिल ते आपन आज इते सौल करना राहोच चला आपन स्टार्ट करिया Now, first MCQ The molecular formula of DDT is आपन इते आजे DDT चे स्टुक्चर द्रौ करना Now, DDT has First of all, this is 3-Clorine Then, C, H Now, this is Benzene To this Benzene At this Para-position, there is again one Chlorine Again one Benzene is there And same at Para-position, there is another Chlorine And for balancing, there is one Hydrogen This is the structure of DDT Now, structure में तुम आला बागा ही सहे Number of Chlorine item किती है This is 1, 2, 3, 4 and 5 Number of Chlorine items are 5 Therefore, option A is correct Next MCQ What is the main product of the reaction between 2-methyl-propene with HBR? आपने ला 2-methyl-propene ची reaction कराईजी HBR सोबद सब्सक्राइज आपने आपने ड्रो करना 2-methyl-propene चा स्ट्रक्टर आपने ते मेंशन करूए This is 2-methyl-propene आपने 2-methyl-propene सोबद react कोना है, react कोना होता है HBR आता केरफुली आपजर के लगतर जो अलकीन आपने दिला है तो है अन्सिमेट्रिकल अलकीन ठीके ना हाँ अलकीन कसा है अन्सिमेट्रिकल जो रियेजेंट आपने अड़ करतो है HBR तो सुद्धा कसा है अन्सिमेट्रिकल अजा है ठीके अाता ये बगीतला बगी ले तुम्हें डोके माधे आला पाये जे मारको निकोफ's rule ठीके according to मार्को निकोफ's rule when this asymmetrical alkene when this asymmetrical alkene reacts with asymmetrical reagent then this negative part या केसमेदे ब्रोमी नाहे ब्रोमी नाहे negative part हाण negative part अश्या कारबनला attach होना राहे जैचा कडे नॉम्बर ओफ हइड्रोजन कमी अज़ चत। तुमीला केरिफुली secondary अबजर केला carbon-carbon, double bond तुम्हाइतला रायद्फन तुम्हाँ 利उ सतो या carbonला number of hydrogen खुब कमी आहे तुम्हाँ carbon करे इकड़ेटीव पार्ट एटेश होनारे मा पॉजिटिव पार्ट कुटे जाएल तेछा शेजर्चा कार्बनला माझे CH2 चाटी कानी मा तुम्हा प्रोड़क्ट मेनार आहे CH3, C, CH3 बगा या कार्बनला एटेश होता आहे ब्रोमिन डबल बॉंड चा होनार सिंगल बॉंड आणी CH2 माझे एक hydrogen अज़ुन और तेह होनार CH3 तो तुम्हाला मेले टर्शरी ब्यूतिल ब्रोमाइड टर्शरी ब्यूतिल ब्रोमाइड चास तुम्हाला IOPC नाव सांगाव लागेल तमी तुम्हाला तेपन क्लेर करतू केचा IOPC आपन कसाननार या चेन ला नम्रिंग करा 1, 2 and 3 at carbon number 2 there is a bromine therefore I am going to write here 2-bromo ठीक है अनि at the same time 2 number चास carbon ला मिथिल है मनों मिलेना 2-methyl अनि parent chain मधे carbon ला है 3 therefore I am going to write here propane the name of compound is 2-bromo-2-methyl-propane therefore option 2-bromo-2-methyl-propane option B is sorry option D is correct next MSU क्यों अपन बाग है silver acetate plus Br2 in presence of carbon disulfide then there is a formation of some product the main product of the reaction is बागा simple reaction is silver acetate चे तुमाला राग्शन दिली silver acetate अपन का सदाक होता है CH3C11OOAG this is silver acetate यह चे राग्शन तुमाला करा है चे bromine सुबाद I am going to show here bromine in presence of carbon disulfide now what will happen बागा इकट चे तुमाला चे राग्शन होना रे ब्रोमीन सुबाद हे जेवा दोगर राग्शन होते लिए तेवा तुमाला पहला पहला कंपोंड मेनार CH3BR प्लस अजूं काई मेल तुमाला हाँ silver अण इकट चा ब्रोमीन हे सुद्धा मिक्स होता है तुमाला अजुनेक प्रोमीन तेवा Hg बग आधी हम हाइति करूंगा कि रे एक्शन काये होते जयवा एकक अदे अल्कोल ची रियक्शन आर ओएच रियक्शन होता है हाईड्रोजन हैलाइड सुबाद तुमाला इजीली प्रोडोक काया में प्लस है क्या है H2 अधा कुश्चन त असा है कि हे जे काई ROH है आसते प्राइमरी अल्कॉल से पते हैं, मैं तुम्हारी एक्स्प्रेंग कर ऊते हैं, सम्जा में एक्षाइए एक्जम्पल देले दुम्हाला, CH3, CH2, OH, अजुन एक एक्जम्पल देले, CH3, CH, CH3, आनि याट इकनी में जो ओड़ा है, OH, आनि अजुन एक एक्जम्पल अपन बोगो यही थे, CH3, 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 here OH, and here CH3, तुम्हारी बगितला, दिस प्राइमरी अल्कॉल, दिस इस सेकंडियर अल्कॉल, आनि दिस टर्शरी अल्कॉल, आता या केस में दिस बगितला, तर अल्कोहली ग्रूप जा कार्बन ला एट चाहे, अधा बगा, या केस में दिस आपन तर्शरी तर विजर केरा, तो या कार्बन ला, या सेंटर चा कार्बन ला, नंबर ओफ अल्कॉल ग्रूप जासता है, अनि नंबर ओफ अल्कॉल ग्रूप जासता है, तर प्लस आई इफेक्ट वाड़ तो, positive inductive effect वाड़ नारे, अन जितका positive inductive effect वाड़ेल, त्योड़ा उखर हा ओच बॉंड काय हो इल ब्रेक हो इल मंज़ हां कार्बन आणी ऑक्षिन हां बॉंड इसली काय हो इल ब्रेक हो इल यह चर्दक आए कि जैचे कड़े नंबर ओव अलकी गुरूब जासा है ते कंपॉंड जास्थ रियक्टिव असेल मंज़ आप्टला में सीक्वेंस अ विच अब दो फॉलिंग कंपॉंड इस फॉंड बगा काई कोश्टिन में चर्ला है अन हीटिंग डाई इथिल इथर विथ एच आई अप्टला अधी डाई इथिल इथर दाख़ा हो लागेल डाई इथिल इथर कसा प्रेंट करता आपन सीट्टू एच फाईउ ओ सीट्ट अधा बगाख सिंपल रियक्शन का होते है जिवा अधा ही लक्षान गया ही हौट कंडीशन है में तुम्हाला कोल कंडीशन बदल सुद्धा डिसकेशन करना है हौट कंडीशन ला का होता है कि है है हाइड्रोईडिक अशिट मधे अधिए हाँ C अनी O थे bond क्या होता है ब्र हे दोन हाइड्रोजन शिल लगे आणि इते रियाक्ट हो दया कोना सो बद ऑक्सिजन सो बद तुम्हाला साइपडोग काय में आरे H2 तुम्हाला टू मोलेकोल्स कुना चे में आले इथिल आइड़ेड छे that is option C is correct पंज तुम्हाला हे hot condition ना देता मांजे heating ना देता तुम्हाला cooling की उमा cold condition सांगितले असी तकाय जाले असी रियाक्ट्शन आपन दे में एंशन कोरिया C2H5O C2H5 यह एची रियाक्शन आपन करतो है HI सोबत तब अगा रियाक्शन क्या होते तुम्हाला carbon आणि ओक्सेन bond break कराएज है मां तुम्हाला कुटलाए bond break कराएज सबोज मी हाँ bond break करा तो यह C2H5 सोबत एका आइड़ेड ला तुम्हाला प्रोड़क्ट में C2H5I मांजे इथिल आड़ेड मेल आणि इकर जब तो काई इथोक्सेड ग्रूप है यह इथोक्सेड सोबत तुम्हाला जोडायचा कोना है hydrogen मां तुम्हाला अजुनेक साइड प्रोड़क्ट मेल that is C2H5OH मांजे एक मिरते तुम्हाला अल्किल हैलेड आणि दूसरा मिरते अल्क कंडिशन ची आमया अपलो अप्छोन आहे टू मोल्स ओ इथिल आयएड मेंसे रीक्षिन ओफ इथिल ख्लोरायड विच सोडियम लेंस्तो अगधी सिंपल रियाक्षिन है इथिल क्लोरायड reacts with sodium ही कुछला टापछिन इस वर्ड सेंथेस बगा अपने इथिल क्लोरायड इथ मेंशन करूया C2H5Cl, यह ची रियक्शन तुम्हाला करेंची sodium सुबद, आपनेला बैलंसिंग करने साथी 2x sodium एड़ कराये साए, आणी वर्ड्स रियक्शन मदे जे अपन अलकील हेलेड यूज करते है, ते सुद्ध आपनेला 2x यूज करेंचे, मा हाँ सेम अलकील हेले में इथी यूज करते है, that is Cl, C2, H5, in presence of dry ether, बग आता रियक्शन काय होनारे, तुम्हाला हे क्लोरिन कम्बाइड करेंचे sodium सुबद, आपले कड़े संद्ध दोन क्लोरिन आ, असले हो शोकते है, CH3, CH2, हाँ बाइला इथील, आने तेरे पूढे CH2, CH3, हाँ दूसरा इथील, आशा, पदे तुम्हाला काय में आला है, तेरे दा फॉर्मेशन ओफ एन ब्यूटेन, ब्यूटेन ओप्शन इस करेंड, आप्शन C, नेक्स से क्या अपन बहु गया, treatment of ammonia with excess of ethyl chloride yield, बगा, ammonia ची reaction कराईची, कोना सो बद कराईची है, ethyl chloride, पनलख्षाद गया है, ethyl chloride कसा देले तुम्हाला, excess quantity मा देले, excess quantity मा दे जावा ethyl chloride असा, ते भा, ते continuously ammonia सो बद रियाठ होते है, कसा द्या आपन चेक को रहा, for example, मैं तुम्हाला अमोनिया मेंशन करते है, that is NH3, बगा, हाँ NH3 जेवा ethyl chloride सो बद रियाठ होते है, that is C2H5Cl, this is 5, यह जेवा रियाठ होते है, तेवा तुम्हाला पहला जे कंपॉण मेंटा है, यह चा मा दे बगा, तका होते है, तुम्हाला अमोनिया मादला एक hydrogen remove है, मैं तुम्हाला कंपॉण मेंटार C2H5NH2, यह में यहला तुम्हाला प्राइमरी आमाए, ठीके, प्लस तुम्हाला साइप्रोग मेंटार है HCl, परता तेने एक कंडिशन देली है, कि है इथिल chloride तुम्ही कसा ड़कता है, एक्सेस कॉंटिटी मादे ड़कता है, एक्सेस मनला अचीचक डिक रिमूँ करही है आणि द्याट टेच्चा जाइकॉड तेच्चा ड़कता है C2H5NH2, इह Si क्से द्याट Commerce, पूर्चैस कंडिटी आढ़कती है C2H5NH2NH2, प्लस है KbCL, ल Zug सबत्चा जाएमरी नाहिं है करना प्राइमन चिचा जाइक कंडिटी आढ C2H5NC2H5NC2H5 and one more C2H5 अदभग आजोने reaction थामनार नहीं है तुम्हालाइचे में पुन्ना आड़ कराएचे C2H5Cl अदभग इते replacable hydrogen ता नहीं है but still there is a addition of C2H5 वह तुम्हालाइचे compound में ते आस C2H5N तुम्हालाइचे दिसत नहीं है मिते साइडला मेंशन करो तो है मिया साइडला दाखो तो रियक्शन it is C2H5N again C2H5 C2H5 and C2H5 मां यहां नाइट्रोजन ला 4 एथिल अटेज जाले तस अ बगाले तम नाइट्रोजन चे वैलेंसी फक्त की दियास थे 3S थे पर आपन 4 एटेज के लिए तेवा नाइट्रोजन वरती चार्ज के एनार पॉजिटिव और यहां पॉजिटिव चार्ज बैलन्स करना साथी इकड़ आपन क्लोरी न्यूस करना रहे इते अपन मेंशन करो CL- इतिल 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 आणि टोटल नमबर ओफ इतिल लाले 4 मोना पंडी तेट्राइथिल टेट्राइथिल सेंटरला है नाइट्रोजन की जो अमोनिया सा डेरिवेट हो है, it is ammonium, अन्य जे शेजर या है, chlorine, उना पर महनता है, chloride, that is option C-screw, correct, tetraethyl ammonium chloride, next तेम से क्यों, when alkyl halide is heated with dry H2O, it produces, बगा alkyl halide तुम्ही कुटल लए गया, for example, मी एक अदर compound घेतों है, suppose, CH3, CH2Cl, है मी alkyl halide घेतले, याची reaction आपले लग कराएची, H2O सो बद, इतने में मेंशन करतों है, H2O, और लग्षाटिय वास आगा है, त मादवाची condition है, dry condition लाए, dry condition में अपन हीटिंग करना रहोतों, बगा आते या case में क्या होतों, balancing purpose 30 आपन है टू टाइ चे दोन मोलेकुला है, त मी सपोज मी separately ते समाधिना पूरते इथे साइडला एकस्प्लेंग करतों, CH3, CH2Cl, again CH3, CH2Cl, याची reaction होते, H2O सो बद, ठीके, H2O में आपना साइडला समाधिना साथी एकस्प्लेंग करतों, आतो होता बगा का है, इकड़ चा सिल्लूर और इकड है, हे दोगां कामबाइन होनता है, साइड़ प्रोड़क महीनार, A-G-C-L, तशाल पतेदिने, इते सुन्दा तुमाला साइड़ प्रोड़क महीनार, A-G-C-L, मा इते साइड़ प्रोड़क मी में निमेशन करते है, 2 ताइमस A-G-C-L, अधद बगा, A-G-C-L, A-G-C-L, न C2H5O C2H5O महीं तुम्हाला फैमिली में याली इथर फैमिली अपला option शो दाइसा इथर that is option B is correct चला पुर्चा MCK बगविया था विच अप दे फॉलाइंग अल्किल हैलाइल इस हाइड्रोलाइज बाई SN1 मेकनिजम बादा SN1 आणी SN2 यह बड़ती खुब धरलाइंग शो थो simple trick लक्सा अठिवा जर थी SN1 reaction अचल मीदे साइडला मेंशन करो तो है SN1 reaction SN1 reactions अपला करेच अचल SN1 जब अपलाइज रियक्टिविटी बगितली अल्किल हैड़ जी तर tertiary alkyl हैड is more reactive than secondary which is more reactive than primary and जर SN2 reaction अचल तो primary alkyl हैड is more reactive than secondary than tertiary फिल एक्साटियो माता अप्ताचा question में तुमाला वीचार लाए SN1 अपम प्रत्यक option चेक कूरिया यह पहला जे compound दिला है तुमाला यह प्राइमरी alkyl हैड दूसरा जे दिला है ते सुदा है प्राइमरी तीसरा एक्जम्पल सुदा है प्राइमरी और जे चाउथे एक्जम्पल दिला है ते स्टक्चर में ते साइडला ट्रौ करतो है इट इज CH3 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 आणि त्या है ग्लोरिन यह तर्शरी alkyl हैड अधा बगार रियक्शन वीचार ली SN1 आणि SN1 साथी हाँ पॉइंट तुम्हें लग्शा रटेवा SN1 चा बप्ति तर्शरी ची रियक्टिविटी फिकुप जास्तर से मा तेनी क्वेशन काई वीचार ला है विच आप दा फॉलेंग alkyl हैड हाइड्रोलाइज बाइ SN1 मान के जम तुम्हेला टीक कराएचे टर्शरी ला मा तुम्हेला टर्शरी आहे option D option D is correct now among the choice of alkyl bromide the last reactive bromide in SN2 reaction is मैं तुम्हेला अत्ताज बुल्लो तो SN2 चा बप्तिज़ आपन बगितला sorry SN2 चा बप्तिज़ बगितला the primary is more reactive than secondary than tertiary आतापन हे compound जा प्रणा दील्या है त्या आपना दी ड्रॉव करूंगी हुए ठीके या case मदे तुम्हेला जा पहला पहला प्रोमो पेंटेन चे दे स्ट्रक्चर करतो है इस CH3, CH2, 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 CH3, CH3, CH2 and BR हाज आला पहला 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 ओप्शन दील्या दील्याए 2-Bromo-2-methyl-butane second option is 2-bromo 2-methyl butane बाके सरे hydrogen acyl तीसरा option तुम्हाला दिला है 1-bromo 3-methyl butane 1-bromo 3-methyl 2-methyl butane that is H3-H CH2-CH2 अगी लास्टोण तुम्हाला दिला दिला D option D option आ है 1-bromo 2-methyl butane 1-2-3-4 1-bromo इति आपला bromine जोडा है 2-methyl that is here CH3 and remaining part is butane that is CH3 CH2 CH CH2 आपन option A-B-C-D में decide करो कि कुछला primary है कुछला secondary कुछला tertiary है ठीके ता पहला case में आपन बगुई आपन बगुई या case में तीगही कुछला है primary में तुम्हाला SN2 साथी सांगित ला है कि SN2 साथी primary are more reactive पन तेनी question बीचला है कि the last reactive bromide जो सेगे त उस्टिरा react will आसा कुछला सेल माँ obviously कुछला सेल ना रहे तो tertiary alkyl that is option B is correct option B is correct